हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल VINAY STUDY CAN में स्वागत है। दोस्तों, यदि आप Chhattisgarh शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम Chhattisgarh शिक्षक पात्रता संबंधी बहुत सारे वीडियो लेकर आने वाले हैं और बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में हैं, उसे भी जाकर देख लीजिए। दोस्तों, आज Chhattisgarh शिक्षक पात्रता की एप्लीकेशन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि है, तो आपने अभी तक भरा नहीं है तो जाइए और जल्दी से भर लीजिए। आज के वीडियो में दोस्तों बाल विकास और शिक्षण शास्त्र से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे, child development and pedogogy. दोस्तों, child development and pedagogy paper 1 और पेपर 2 के लिए दोनों का सिलेबस एक समान है, तो आपको यह वीडियो दोनों पेपर के लिए हेल्प जरूर करेगी। दोस्तों, आप इसमें 19 से 20 मार्क्स आसानी से ला सकते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि आप इस वाले सेक्शन से 30 में 25 से 26 मार्क्स जरूर लेकर आएँ। तो चलिए दोस्तों, पेपर 1 और 2 के लिए पार्ट 1 देखते हैं। दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जैसे ही आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ-साथ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को भी लाइक जरूर कर लीजिएगा। और आज का पहला प्रश्न दोस्तों, शिक्षा का अर्थ है, ऑप्शन दिया हुआ है, एक बार देखिए और इसमें से कौन से उत्तर सही है कमेंट करके हमें जरूर बताएँ। तो दोस्तों, शिक्षा का अर्थ होता है ज्ञान प्राप्त करना। दूसरा प्रश्न दोस्तों, प्लूटो के अनुसार शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य है, ऑप्शन दिया हुआ है, देखिए, शारीरिक विकास करना, व्यक्तित्व विकास करना, चरित्र निर्माण करना और जीविकोपार्जन करना। तो प्लूटो के अनुसार शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य व्यक्तित्व विकास करना है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। तीसरा प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन शिक्षा का उद्देश्य नहीं है, तो यहाँ पर नहीं दिया है तो नहीं को अंडरलाइन कर लीजिए। अब ऑप्शन देखिए, शारीरिक विकास ये तो है, चरित्र निर्माण ये भी है, संस्कृति संरक्षण ये भी है, तो कौन सी नहीं है? ऑप्शन बी नहीं है दोस्तों, अनुचित लाभ। चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, शिक्षा है एक सामान्य प्रक्रिया, ये तो नहीं है, एक सामान्य विधि ये भी नहीं है, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया। जी, शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। आप जन्म लेते हैं तभी से सीखना प्रारंभ कर देते हैं और वृद्धावस्था या मृत्यु प्राप्त करने तक शिक्षा प्राप्त करते हैं। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा और डी भी नहीं है। पांचवा प्रश्न दोस्तों, नियमित शिक्षा है, ऑप्शन दिया हुआ है, एक बार देखिए इसमें से कौन सा सही होगा। तो नियमित शिक्षा प्राकृतिक तो नहीं है, तो ऑप्शन ए और बी, ये सी वाली जो ऑप्शन है वो भी गलत हो जाएगा और डी वाली भी, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, कृत्रिम है। छठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन नियमित शिक्षा के अंतर्गत आता है? ऑप्शन देखिए, निम्नलिखित में से कौन नियमित शिक्षा के अंतर्गत आता है? ऑप्शन देखिए, सामाजिक सामुदायिक प्रभाव, विद्यालयीन पाठ्यक्रम और राज्य का प्रभाव। तो इसमें दोस्तों सामाजिक तो नहीं आती, सामुदायिक प्रभाव भी नहीं आती, ऑप्शन सी विद्यालयीन पाठ्यक्रम आती है और ये भी ऑप्शन डी राज्य का प्रभाव ये भी नहीं आती। सातवां प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन शिक्षा का घटक नहीं है? तो व्यक्ति तो है, वातावरण भी है और पुस्तक भी है, तो कौन सी नहीं है? तो समय नहीं है, तो इसलिए समय बिल्कुल सही उत्तर होगा। आठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसका प्रभाव शिक्षा पर नहीं पड़ता? ऑप्शन देखें तो समय का तो प्रभाव शिक्षा पर पड़ता है, समाज और धर्म का भी पड़ता है, इसलिए जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। नौवां प्रश्न, शिक्षा का सामान्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? तो नौवां प्रश्न देखें दोस्तों, तो अगली कक्षा में प्रवेश ये तो है, डिग्री प्राप्त करना ये भी है, व्यक्तित्व का विकास ये नहीं है, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, ये भी ऑप्शन दिया हुआ है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही होगा। दसवां प्रश्न दोस्तों, राष्ट्रीय जीवन में शिक्षा का कार्य है। ऑप्शन दिया हुआ है अंतर्राष्ट्रीय समझौते करना, ये तो नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय तनाव बनाए रखना ये भी नहीं है, और संयुक्त राष्ट्र संघ से संबंधित स्थापित करना ये नहीं है, और राष्ट्रीय एकता का विकास करना ऑप्शन। भारतीय शिक्षा आयोग ने भारतीय संदर्भ में शिक्षा के निम्नलिखित में से किस उद्देश्य की चर्चा नहीं की है? ऑप्शन देखिए, शिक्षा द्वारा भारत का आधुनिकीकरण करना ये तो सही है, शिक्षा द्वारा उत्पादकता बढ़ाना ये भी सही है, प्राचीन धार्मिक परंपराओं का पालन करना ये गलत है। तो फिर भी ऑप्शन डी को देखते हैं, शिक्षा द्वारा सामाजिक, नैतिक एवं आध्यात्मिक मूल्यों का विकास करना ये भी सही है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही उत्तर होगा। शिक्षा ही राष्ट्रीय एकता का आधार है, यह कथन किसका है? तो ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और कमेंट करके हमें जरूर बताइए। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों बारहवां का, वो होगा जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी। तेरहवां प्रश्न, राष्ट्र का गुण उसकी सामाजिक इकाइयों का गुण है, यह कथन किसका है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और सही उत्तर हमें कमेंट करके जरूर बताइए। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों मैक आईवर, मैक आईवर, ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। फिर चौदह प्रश्न, राष्ट्रीय एकता का प्रमुख आधार क्या है? इसका आंसर आप सभी को पता है, नीचे जल्दी जल्दी कमेंट करते जाइए। और इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों होगा शिक्षा, राष्ट्रीय एकता का प्रमुख आधार शिक्षा है। पंद्रहवां प्रश्न, ज्ञान अर्जन को शिक्षा का एकमात्र उद्देश्य स्वीकार कर लेने से क्या हानि हो सकती है? ऑप्शन एक बार देखिए, व्यवहारिकता का समुचित विकास नहीं हो सकता, ये बिल्कुल सही है।
व्यक्ति का ध्यान अपनी रुचियों की ओर नहीं जाने की संभावना हो सकती है, ये भी सही है। व्यक्ति के सर्वांगीण विकास की अवहेलना हो सकती है, ये भी सही है। तो इसलिए इसका जो उत्तर होगा उपरोक्त डी सही होगा। सोलहवां प्रश्न, चरित्र निर्माण को शिक्षा का एकमात्र उद्देश्य स्वीकार कर लेने से क्या हानियां हो सकती है? तो सोलहवां का ऑप्शन दिया हुआ है, देखिए सही उत्तर आपको बताना है। तो पंद्रह और सोलह लगभग एक ही प्रश्न लग रहा है, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। सत्रहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा नियमित शिक्षा के अंतर्गत नहीं आता? तो आपको बताना है। तो स्कूल तो आती है, विद्यालय भी आती है, शिक्षण विधि भी आती है, तो धर्म नहीं आती। रॉस ने शिक्षा को क्या माना है? तो अठारहवां का सही उत्तर आपको बताना है। सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, द्विमुखी प्रक्रिया माना है। उन्नीसवां प्रश्न, शिक्षा व्यक्ति के उस पूर्णता का विकास है जिस पर वह पहुंच सकता है, यह कथन किसका है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, सही उत्तर आपको बताना है। जी, ये काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी कांट। और आज का लास्ट प्रश्न दोस्तों, बीसवां प्रश्न, शिक्षा द्वारा उत्पादिता बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता नहीं है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और हमें कमेंट करके जरूर बताइए। तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी होगा, धार्मिक धार्मिक शिक्षा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। Thank you दोस्तों।